नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। AKTU के छात्रों का रिजल्ट क्या एग्जाम से पहले आ जाएगा, यानी कि एडमिट कार्ड रिलीज होने से पहले क्या AKTU के सीओपी के जो या फिर चैलेंज इवैल्यूएशन के जो भी रिजल्ट्स हैं वो जारी कर दिए जाएंगे, या फिर AKTU को जो भी छात्र हैं उनको एग्ज़ाम भी देना होगा और एग्ज़ाम फॉर्म भी भरना होगा, यानी कि कह सकते हैं ओवरऑल सिर्फ और सिर्फ टेंशन और पैसे की बर्बादी करना होगा। सारी चीज़ों पे बात करूंगा, वीडियो को टिल एंड तक वॉच करना। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो या पहली बार वीडियोस को देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। ऐसे ही पल पल की अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए आप सभी लोगों से मेरा अनुरोध है, जितने लोग वीडियो को देख रहे हो चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो। तो फिर देरी किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपको तो सबसे पहले बात करते हैं कि एग्ज़ाम कंट्रोलर के उस बयान के बारे में जिसमें उन्होंने साफ-साफ कहा है कि आपके एग्ज़ाम शुरू होने से पहले आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ऐसे में आज जो डेट है वो है 3 जनवरी 2024, जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और ऐसे में आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि 2024 तो आ चुका है मगर अभी तक छात्रों का रिजल्ट नहीं आया है। और यहाँ पे अगर चीज़ें मैं पूरी तरीके से बताऊँ, पूरी बातें आप तक कवर करूँ, तो उसका ये निष्कर्ष निकल के आता है कि आपका रिजल्ट 7 जनवरी के पहले तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जो भी बचे हुए रिजल्ट्स हैं, जिस हिसाब से एग्ज़ाम कंट्रोलर साहब का बयान था उस आधार पे, उस तर्ज पे कहा जा सकता है। ये हो गई उनकी बात। अब बात करता हूँ मैं अपनी, जो मुझे जानकारी प्राप्त हो रही है कि आपका रिजल्ट 9 जनवरी के पहले तक डिक्लेयर किया जाएगा, यानी कि एग्ज़ाम कंट्रोलर ने जो टाइम बताया उसके 2 दिन बाद तक मुझे ऐसा आसार लगता है, स्थिति परिस्थितियों तमाम सारी चीज़ों को देखते हुए। तो क्या असलियत है, क्या हकीकत, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन ऐसे में मैं यही दुआ करूंगा कि जितना जल्दी हो सके इन छात्रों का रिजल्ट आए, क्योंकि ये छात्र बेचारे इसलिए कंफ्यूज हैं कि रिजल्ट नहीं आया, हमने फॉर्म भर दिया, पैसा लगा दिया, पढ़ना पड़ेगा, जाके एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसकी तकलीफ एक स्टूडेंट ही समझ सकता है। मैं भी कभी AKTU का स्टूडेंट रह चुका हूँ, समझ गए। बाकी का आपको बता दूं कि आने वाले समय में जो भी इन्फॉर्मेशन आती है वीडियो के माध्यम से इसी चैनल के थ्रू सारी चीज़ें आप तक पहुंचा दी जाएंगी। दूसरी जो सबसे बड़ी बात है कि भाई एडमिट कार्ड कब तक रिलीज़ होगा, तो एग्ज़ाम के 2 दिन पहले तक एडमिट कार्ड रिलीज़ हो जाएगा। उतना बहुत बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि एडमिट कार्ड तो रिलीज़ होगा ही, तभी आप जाओगे एग्ज़ाम देने, समझ गए। तो ये AKTU का टेंशन, ये आपका टेंशन नहीं है कि एडमिट कार्ड कब आएगा कब होगा। आप अपने एग्ज़ाम पे फोकस करो और कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपका एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होने वाला है, आपका एग्ज़ाम किस दिन से स्टार्ट होने वाला है, इसको आप कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो यही तमाम सारी चीज़ें हैं। छात्र काफ़ी ज़्यादा सवाल कर रहे हैं अलग-अलग, अ, लेकर उनके जो भी डाउट्स हैं। मैं अभी थोड़ा सा बिजी था, मेरा हेल्थ प्रॉपर नहीं था, जिसके चलते मैं इंस्टा पे रिप्लाई नहीं कर पा रहा था, कमेंट सेक्शन को रीड नहीं कर पा रहा था, लेकिन अभी के लिए मैं ओके हूँ।
और अब आप लोग भी ओके हो जाओगे क्योंकि मैं सबको रिप्लाई करने वाला हूं। तो आप पूछ सकते हो जो भी सवाल आपके जहन में हो, अदर वो UP scholarship, UP free tablet smartphone या फिर AKTU या तमाम सारे जो भी उत्तर प्रदेश में यूनिवर्सिटीज़ हैं, आप किसी भी प्रकार की किसी भी टॉपिक से रिलेटेड जो भी आपके जहन में डाउट है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा नवी एप्लीकेशन का। जी हाँ, यहाँ पे आप आके अपना आ, क्या काम करना है, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लेना है। उसके बाद अपना यूपीआई आईडी लिंक कर लेना है और दस रुपये का डिजिटल गोल्ड बाई कर लेना है। दस रुपये के डिजिटल गोल्ड बाई करने से आपको लगभग आठ सौ पचास रुपये तक का कैशबैक जो है वो मिल जाएगा। जेन्युइन है, किसी प्रकार का फेक या फ्रॉड ऐप नहीं है, समझ गए। आप चाहो तो एक रुपये से भी कर सकते हो, लेकिन दस रुपये करके और इसको अड़तालीस घंटे के बाद यानी कि दो दिन बाद आप इसको अगेन अपनी यूपीआई में विड्रॉ कर सकते हो। कैशबैक भी उसी में आ जाएगा और दस रुपये जो आपने गोल्ड बाई किया है वो भी आपका उसी में चला जाएगा। इसके लिए आपको अपना पैन कार्ड कंप्लीट रजिस्ट्रेशन करना होगा। साथ ही यहाँ से आप जेन्युइन लोन भी पा सकते हो। एम एस धोनी इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं, तो आप समझ सकते हो कि ऐप किसी प्रकार का फर्जी या फेक नहीं है, समझ गए। साथ ही यहाँ से आपको बता दूं कि आप यहाँ से शेयर करके भी अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। आ, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने कितना अर्न किया है, आप भी कर सकते हैं इस तरीके से। अट्ठाईस सौ रुपये मैंने इस एप्लीकेशन से अर्न किया है। आप भी इसको अपने दोस्तों में रिफ़र कर सकते हैं, लेकिन आप तभी कर पाओगे जब आप पहले खुद ही अपना रजिस्ट्रेशन कर लो। आठ सौ पचास तक का जो भी कैशबैक आपको मिल जाए वो आप अपना विड्रॉ करके बैंक में ले लो, फ़ायदे में आ जाओ, उसके बाद आराम से रिफ़र करना चलो, कोई दिक्कत नहीं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम होती है तो मेरे को पूछ लो।